तो हलो नमस्ते अस्तार कुछ से काल केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है टीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैं हापर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉकडाउन हुआ जब ये लॉकडाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं के बच्चे है और कुछ काम लेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहा वाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई वाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास मेहीं पांचे किलमेडर दूर एक गाउं में बेजा राशन करीदें के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो के बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्हों सवालना काम से कि ये मास पेनो दूर उटो और ये मास पेनो तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्होंने किया यहां पर आए उन्होंने ये कहानी बयान की और मैंने से कहा कि ये जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वो ही आपने किया और रहाईती बेव किस को मैं कहां लेके जा रहा हूँ, वो मेरी बात अब और से सुने, किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुख दाइक बात है, और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है, लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक वो एंटी हुमन, एंटी इंसानियत है, जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिंट है, उसके बात ये समझ में आ जाती है, कि हमने एतियात नहीं रखा, गल्दी हमसे हो गई, और जो नेगेटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं, वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे, ये गैरंटी है, और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे, खांदान से महले को, महले से शहर को, शहर से पुरे हंदुस्तान को, क्या कहा है गवर्मेंट नहीं, कि बाहर मत जाओ, सोशल कैदरिंज ना करो, यही कहा है न, दोस्तियारों से ना मिलो, आइस के साथ बग गुजारो, यह सब किस के लिए, उनके लिए, नहीं, हम सब के लिए, नमाज पढ़ना है घर पे पड़ो, बुझा पाट करनी घर पे करो, बच्पर में यह सीगा था कि भगवान हमारे अंदर है, तो अगर भगवान के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है, यह यहां पर आके, यह बात चेंज कैसे हुई, इंडिया के आवाम को, इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो, स्टार्टिंग विथ योन फैमिली, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बज़र्ग, जिन्होंने तुमें पाल पोस्के बड़ा कि आए, उनके साथ चुरुआत करोगे, अब आब बताओ, पुलीस का साथ देना, गवर्मिन्ट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना, जो लोग बैंकों में काम करते हैं, उनका साथ देना, या नहीं, अब वो लोग इस बात का जवाब दो, जो के गवर्मिन्ट की बात नहीं सुन रहें कि वो सही अ गलत है और रेक्ट है रॉंग है नेगटिव सोच रहे हैं अगर आपके आक्शन सही होते तो यह लॉक्डाउन अभी तक के खतम हो गया होता और क्रोना वायरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते ग्रूप्स में दोस्तियारों के साथ तो आपनि माज़ें कि यहां किस समय गुल कर नाट», गवर्मिंट ने वादा यह कeka कि आपको मिलें आपको क्या लगता है, कि पुलिसले डॉक्टर्ज नर्सेस गो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरिस नहीं होगा उनके परिवाद इंयोगा लेकिन उनको देखो तिर भी वह ऐट ठरा ठरा घंटे काम कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपाथ, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती। आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभा रहें, और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें, और वो भी आप नहीं निभा रहें, मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूं जो घर के बाहर कभी नहीं निकलते थे, जब से ये बोला गया है कि घर से बाह मत निकलो, उन्हें निकलना शुरू करती है, कमाल है, अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, पुलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, नर्से अपनी जान को खत्रे में डाल रही हैं, और बैंक में काम कर रहे हैं, जिसके वज़े से आप ATM और अपने account से पीसे निकाल रहे हैं! अपने खाने पिने के लिए आप उनकी वी जान को खत्रे में धाल रहे हैं या कमार है कि practicing practice आपकी जान बचाने के लिए आए नर्सेस आपकी जान बचाने के लिए वर आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां किस और भाग रहे हो जिंदकी के और भाग रहे हैं मौत के और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सड़कों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्यूंकि वो भी ये जानते हैं कि परीवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाये पीए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकिव में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी पहली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खतम हो गया है लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वर वाप कि आप अपने परिवार वालों को कांदा दोगे उनकी अर्थी उठाओगे कि इतना जिगर है आप तक यूँ आप यमराज और मलकल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इनलिल्ला है और राम नाम सकते है पड़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसके भी दो ही है एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे है आप रिसाइट करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे ना पहले और दुआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहिए सन्यवाद